एक अक्चूबर को कानपूर में शद्धालों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली पलट जाने से एक बड़ी सड़क दुर घटना हुई जिसमें महिलाओं पूर्सो इवन बच्चो सहित कुल 26 वेक्तियों की मृत्य हो गई जिसको देखते हुए मुख्यमंट्रियों की आदित इनाथ ने चिंता विक्त किया तथा कहा कहीं पर भी ऐसी घटना ना हो सभी अधिकारियों को गंभीता पूरा उचित कारवाई करने का निर्देश दिया जिसके संबंध में ASP traffic डॉक्टर महीं डिपाल सिंग ने बताया कि ट्रैक्टर ट्रॉली और जमपर शहर में प्रतिबंधित किया गया है अगर कोई ट्रैक्टर ट्रॉली दिन के समय शहर में अंसरो कहीं करता है तो उसके खिलाफ नियमित रूप से कारवाई की जाती है उन्होंने कहा कि ट्रैक्टर ट्रॉली में यात्रा करना पूरी तरह से प्रतिबंदित है तता दूसरी गाड़ी हर प्रयोजन के लिए उपलब्द है उन्होंने कहा कि वैधानिक नियमों का पालन करें इस संबंद में कुरकपूर नियुस से बात करते हुए सब्सक्राइब के लिए को कि हमने सभी धाणा द्रलाणा के लिए नभैसित किया है और इसके साथ उने ये बताया गया है कि ट्रैक्टर और ट्रॉली किर्षी कार्य के लिए या वानमालवक डोने K लिए होती है वह यात्रियों को बटाने के लिए नहीं है अगर कोई टेक्टर ट्राली में कोई यात्रियों को बिठा के चलता है तो उसके खिलाब कड़ी बैदानी कारवाई करें और गाउं के दिहाच सेत्य थानादेक्षों को ये बताए गया है कि सब लोगों को ये मैसेज भी फैलाएं और उनको प्रिरिद करें कि ट्राली में वैट कर किसी भी प्रकार की कोई यात्ता ना करें अगर ट्राली के में यात्ता करेंगे विठा के तो इस पर दस हजाल रुपय का जुर्माना है और अंबी एक्ट के अन्य कारवाई पी की जाएगी तो मेरा सभी गोरकपर के सम्मानत नागरिकों से विशेश्ट या इंडस्ट्री वाले और किस्ट भाईयों से ये अम्रोद है कि ट्राली का उपयोग सिर्फ मांद होने के लिए करें और शहर में दिन के आवर्स में ट्राली और डंपर पूंड था है प्रतिबंदित तो ट्राली के ऊपर जो इट्रल्स तो लोग बैट जाते हैं फिर उसको असो जो लेकरा तो उसमें बहुत से लोग 25-30 संख्या में बैट आते हैं तो ट्राली में यात्ता करना पूरे तरीके से प्रतिबंदित है चाहें आप किसी भी पिरोजन के लिए कर रहा हो उस करा सिस्ति कर दिए किसी भी तो उस्प किर्शारता रहा हो जाती हैं